सभी न्यूज चैनलों और एजेंसियों का ExitPoll आते ही विपक्षी खेमे में खलबली मच गई है। इंडिया गठबंधन के नेताओं ने ExitPoll एजेंसियों और मेन स्ट्रीम मीडिया की निष्पक्षता पर चारों ओर से सवाल दागने शुरू कर दिए हैं। मीडिया में चल रहे ExitPoll को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। राहुल गांधी ने जब ExitPoll को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा, यह ExitPoll नहीं है, यह उनका फैंटेसी पोल है। फैंटेसी यानी काल्पनिक, न पूरा होने वाला सपना है। जब उनसे इंडिया गठबंधन की सीटों की संख्या के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, क्या आपने सिद्धू मूसेवाला का गाना दो सौ पंचानवे सुना है? दो सौ पंचानवे उतना ही सीट आ रही है।
इसका नाम ExitPoll नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका। सर, कितनी सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से? सरकार बन रही है सर। सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? 295, 295।
कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस ExitPoll को लेकर कहा, जनता का सर्वे हमारे पास है जबकि सरकारी सर्वे उनके पास है।
ये एक जनता की सर्वे है, हमारा सर्वे नहीं है। जो जनता ने सीधा हमारे को कहा है और हमारे नेताओं को जो इंफॉर्मेशन दिया है, ये इंफॉर्मेशन पहुंचाया है, उस आधार पर ये हमने आज आप लोगों को बता रहे हैं। सरकारी सर्वे तो होते हैं क्योंकि उनके पास बहुत से आंकड़े बनाने का, बिगाड़ने का ये पहले से भी है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इस ExitPoll को लेकर कहा कि ये फर्जी ExitPoll है। इस फर्जी ExitPoll के पीछे कुछ थ्योरी चल रही है। उनके दोस्तों ने शेयर मार्केट में पैसा लगाया है और ExitPoll के बाद मार्केट खुलते ही मार्केट ऊपर चढ़े तो मोटा पैसा कमाकर निकल सके, अफसरों पर दबाव बनाकर हेरफेर कर सके। आरएसएस में इन दोनों मोदी शाह के खिलाफ होने वाली बगावत को रोक लिया जाए, इसलिए बढ़ा चढ़ाकर ExitPoll दिखाया जा रहा है। उन्होंने इंडिया गठबंधन के सभी पार्टियों के काउंटिंग एजेंट्स को आश्वस्त किया है कि हम जीत रहे हैं, बस आप आखिर तक डटे रहना।
एक थ्योरी ये चल रही है कि इन्होंने इतना ज्यादा सीटें इसलिए दिखाई क्योंकि इनके लोगों ने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रखा है और कल जब शेयर मार्केट खुले तो बम्पर होगा, तो ये अपने शेयर बेच बाच के खुद तो निकल लेंगे। बाकी एक थ्योरी ये चल रही है कि अफसरशाही पे दबाव डालने के लिए अगले तीन दिन में अफसरों से उल्टे सीधे काम कराने के लिए एक माहौल बना दिया गया, भाई आ तो हम ही रहे हैं तो हमारी बात मानो, उल्टे सीधे काम करो, काउंटिंग में गड़बड़ कराएंगे, सब कुछ करेंगे। लेकिन फिर से मैं कह रहा हूं, अपने को अपने काउंटिंग एजेंट, एआरओ, सब आरओ, सब लोगों को अपने को ट्रेन करके भेजना है और अपने को चौकन्ना रहना है। एक थ्योरी ये चल रही है कि अगर इन्होंने कल ही कम सीट दिखा दी होती ExitPoll वालों ने तो हो सकता है कि इन दोनों के खिलाफ आरएसएस में और BJP में कल ही बगावत शुरू हो जाती, चार तारीख तक इंतजार ही नहीं होता हो सकता है।
वहीं चुनावी रिजल्ट को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कहते हैं कि 4 जून को इंडिया की सरकार बनेगी, नरेंद्र मोदी का सफाया हो गया है। इस ExitPoll को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश कुमार यादव कहते हैं कि ये भाजपाई ExitPoll है, इसे महीनों पहले ही तैयार कर लिया गया ताकि रिजल्ट में घपला कर सके। वे आगे कहते हैं कि भाजपाई पूरे देश का परिणाम चंडीगढ़ चुनाव की तरह बदलना चाहते हैं, लेकिन इंडिया ऐसा होने नहीं देगा, जनता गुस्से में है। वहीं राज्यसभा सांसद एवं राजद नेता मनोज झा ने इस ExitPoll को लेकर कहा कि बिहार में ExitPoll को दो बार मुंह की खानी पड़ी, 4 जून को भी वैसा ही कुछ होगा। यकीन मानिए जो परिणाम आएगा सभी को चौंका देगा। इन सब के इतर रविवार को तीसरी बार इंडिया गठबंधन के नेताओं ने चुनाव आयोग से मुलाकात की। इंडिया गठबंधन के विभिन्न दलों के प्रतिनिधिमंडल में कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी, सलमान खुर्शीद, डीएमके पार्टी के टीआर बालू, वाम दल की तरफ से सीताराम येचुरी, डी राजा भी शामिल थे। प्रतिनिधिमंडल की तरफ से आयोग के सामने पोस्टल बैलेट की गिनती, ईवीएम काउंटिंग, परिणाम की अंतिम घोषणा से जुड़े मुद्दे रखे गए। कांग्रेसी नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा, इस चुनाव में हम तीसरी बार चुनाव आयोग के पास पहुंचे हैं। पहला मुद्दा पोस्टल बैलेट, जो कि एक जानी मानी प्रक्रिया है, पोस्टल बैलेट परिणाम में निर्णायक साबित होते हैं, इसलिए चुनाव आयोग का एक प्रावधान है जिसके अंतर्गत कहा गया है कि पोस्टल बैलेट की गिनती पहले की जाएगी। हमारी शिकायत थी कि चुनाव आयोग ने 2019 की गाइडलाइंस से इसे हटा दिया है। इसका परिणाम यह है कि ईवीएम की पूरी गणना हो जाए, उसके बाद अंत तक भी पोस्टल बैलेट की गिनती की घोषणा करना भी अनिवार्य रहा है। यह आवश्यक है कि पोस्टल बैलेट जो निर्णायक साबित होता है उसकी गिनती पहले करना अनिवार्य है। वहीं बैठक को लेकर कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद ने कहा कि हमने मतगणना प्रक्रिया के दौरान बहुत सख्त निगरानी रखने का अनुरोध किया। इस पर आयोग की तरफ से हमें संतोषजनक उत्तर दिया गया। खुर्शीद ने कहा कि हमने किसी नियम पर सवाल नहीं उठाया, बल्कि यह सुनिश्चित किया कि उनका पालन किया जाए और ईमानदारी से उनका पालन किया जाए। उन्होंने कहा कि बैठक बहुत आशाजनक रही। इसके अलावा संयुक्त किसान मोर्चा ने भी रविवार को चुनाव आयोग को खुला पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने 4 जून को स्वतंत्र और पारदर्शी मतगणना की मांग रखी है। उन्होंने अपने पत्र में निर्वाचन आयोग से प्रक्रिया के अनुसार स्वतंत्र और पारदर्शी मतगणना सुनिश्चित करने और नियमों के अनुसार समय-समय पर मतों का सटीक विवरण जनता के साथ साझा करने का आग्रह किया, ताकि किसी भी तरह की गड़बड़ी का संदेह न हो।
एसकेएम ने खुले पत्र में कहा कि वह मतगणना प्रक्रिया में छेड़छाड़ को लेकर आशंकित हैं। उन्होंने चुनाव आयोग को लिखा, पूरे भारत के किसानों की ओर से हम मौजूदा सरकार को शासन बरकरार रखने में मदद करने के लिए लोगों के फैसले को पलटने के वास्ते 4 जून 2024 की निर्धारित मतगणना प्रक्रिया के साथ छेड़छाड़ की किसी संभावना पर अपनी आशंका आपके ध्यान में लाना चाहते हैं। बाकी ExitPoll को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है comment बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। आप देख रहे थे WeHours News। नमस्कार, शब खैर।